जय श्री कृष्ण एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो जून 2023 का जब से रिजल्ट आया, दो दिन हो चुके हैं, तो लास्ट दो दिन से बहुत सारे बच्चों ने मुझे Instagram पे मैसेज किया है। बहुत सारे बच्चों से मैंने बात भी करी है, ये जानने की कोशिश करी है कि एक्चुअल में क्या रीजंस थे जिनसे जिसकी वजह से जून का एग्जाम क्लियर नहीं हुआ है, राइट। काफ़ी सारे बच्चों का मैसेज अभी रिप्लाई करना बाकी भी है, I know, लेकिन काफ़ी सारे बच्चों से मैं बात कर चुका हूँ, राइट। तो इस वीडियो में हम बेसिकली यही डिस्कस करने वाले हैं कि यार क्या क्या मिस्टेक्स आपसे हो गई है, हाँ जी, आपका आगे का एक्शन प्लान क्या होने वाला है कि भाई अब मुझे क्या करना है, जून में मैंने गलतियां करी है उसको रेक्टिफाई कैसे करना है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या मुझे Coaching ज्वाइन करनी चाहिए या Coaching ज्वाइन नहीं करनी चाहिए, ये भी एक बहुत सारे बच्चे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, या सुनो। तो इन सब चीज़ों के बारे में इस क्लास में डिस्कस करेंगे सो that आप प्रॉपरली अगले चार महीने तक प्रिपेयर कर सको। देखो सबसे पहले तो जो मैंने एनालाइज किया है जो बच्चों से बात करके कि कोई ना कोई एक सब्जेक्ट ऐसा है, मेजॉरिटी स्टूडेंट्स में ऐसा ही हुआ है कि एक सब्जेक्ट ऐसा हो रहा है जो क्लियर नहीं हुआ है। हो सकता है आपके साथ भी ऐसा ही हो कि यार बाकी तीनों तो हो गए क्लियर, बाकी तीनों में अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, फोर्टीज फिफ्टीज सिक्सटीज में मार्क्स आ रहे हैं, एक सब्जेक्ट ऐसा जिसमें बहुत कम मार्क्स आ गए जिसकी वजह से क्लियर नहीं हुआ है। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनका एग्रीगेट बन गया लेकिन एक सब्जेक्ट क्लियर नहीं हुआ तो इसलिए एग्जाम क्लियर नहीं हुआ। और जो मैंने बच्चों को देखा है उसमें बहुत सारे बच्चों का मैथ्स का एग्जाम क्लियर नहीं हुआ है, राइट। जितने भी बच्चों से मेरी बात हुई है, आपका कोई और एग्जाम हो सकता है, अकाउंट्स हो सकता है, इको या लॉ, हाँ। तो मेनली मैं बात कर रहा हूं अगर आपका एक एग्जाम क्लियर नहीं हुआ तो क्या करेंगे। अब ध्यान से मेरी बात सुनो, जो भी एग्जाम था आपका क्लियर नहीं हुआ है, पहले आराम से बैठ के सोचो, किसी और की बातें नहीं सुननी है, आराम से बैठ के खुद को एनालाइज करना है कि यार इस सब्जेक्ट में मैंने क्या गलतियां करी है। देखो कोई भी सब्जेक्ट क्लियर करने के लिए मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी सब्जेक्ट आपको क्लियर करना है तो तीन चीजें चाहिए। सबसे पहले उस सब्जेक्ट की कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, कि जो सब्जेक्ट का सिलेबस है, जो सब्जेक्ट में चैप्टर्स हैं, वो चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट्स आपको अच्छे से आते हैं, पूरा चैप्टर आपको समझ में आ गया है, हंड्रेड परसेंट सिलेबस आपका कंप्लीट हो गया। सेकेंड, मल्टीपल रिविजन्स, आपने सिलेबस कंप्लीट करा है, आपने चैप्टर्स को रिवाइज कर लिया है, कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज कर लिया है। तीसरा, राइटिंग प्रैक्टिस। राइटिंग प्रैक्टिस का मतलब क्या हो गया, स्पेशली आपका अकाउंट्स और लॉ में, कि भाई आपने खुद से करके देखा है। इको और मैथ्स में भी ऐसा ही है कि सर ऐसा तो नहीं है ना कि मैथ्स हवा में हो जाएगा, नहीं सर मैथ्स में भी आपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी है, बेसिकली सेल्फ स्टडी आपने करी है। हाँ, अगर ये तीन चीजें आप प्रॉपरली करते हो तो मुझे नहीं लगता कि आपको एग्जाम में प्रॉब्लम आनी चाहिए। तो पहले देखो क्या ये तीन चीजें आपने करी है। अब हो सकता है किसी बच्चे को कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी ही ना हो, हो सकता है ना, जैसे मान लो आप नॉन मैथ्स स्टूडेंट हो, बहुत सारे नॉन मैथ्स के बच्चे थे, नॉन मैथ्स स्टूडेंट हो, आपका मैथ्स का एग्जाम क्लियर नहीं हुआ। अरे आपको पता है ना कि आप नॉन मैथ्स वाले बच्चे हो, तो आपको क्या मैथ्स पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए था? हाँ जी करना चाहिए था। अब मान लो आपके पास टाइम कम था, दो महीने का टाइम था, चलो ठीक है, अब तो आपके पास टाइम है ना, अब तो आपके पास चार साढ़े चार महीने हैं, हाँ, तो आपको क्या करना है, आपको मैथ्स पे स्टार्टिंग से फोकस करना है। अब YouTube पे बहुत सारे टीचर्स की वीडियोस अवेलेबल है, हाँ, या तो आप उनको रेफर कर सकते हो अगर आपको वहां से समझ में आ रहा है, अच्छा ठीक है, या फिर अगर आपको कोई Coaching ज्वाइन करनी है आप Coaching ज्वाइन कर सकते हो। अब ये डिसाइड कैसे करेंगे कि सर हम Coaching ज्वाइन करें या फिर YouTube से कर लें। अब ध्यान से मेरी बात सुनो, किसी की भी बात नहीं सुननी है, सर आप कह रहे हो मेरी बात ध्यान से सुनो, किसी की बात नहीं सुननी है। अरे सुन लो, ठीक है। देखो, आपको खुद ही ये डिसीजन लेना है, किसी भी चीज़ से इन्फ्लुएंस नहीं होना है, राइट। अभी बहुत सारे बच्चे मुझसे ये बोल रहे थे, सर उन वाली coaching का ना एग्जाम का जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छा आया है, बहुत सारे बच्चों ने 300 क्रॉस करे। अब मुझे एक बात बताओ, किसी भी coaching इंस्टीट्यूट में अगर बहुत सारे बच्चे हैं, उसमें से 50 या 100 बच्चे ऐसे होंगे ही होंगे जिनका रिजल्ट अच्छा आएगा। अरे वो आपको ये थोड़ी बताएंगे कि बाकी इन बच्चों का रिजल्ट अच्छा नहीं आया है। बेटा आपका रिजल्ट आपकी मेहनत से आता है, टीचर्स का कॉन्ट्रीब्यूशन बहुत थोड़ा सा होता है, आपको कॉन्सेप्ट समझाने तक का है बस। तीन चीजें कौन सी है? कॉन्सेप्ट सर, रिवीजन और आपकी सेल्फ स्टडी जो है, प्रैक्टिस। रिवीजन करना, सेल्फ स्टडी करना, राइटिंग प्रैक्टिस, ये आपके हाथ में है। हम तो आपके सिर्फ कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर सकते हैं। तो coaching कौन सी ज्वाइन करनी है ये किसी से आपको इन्फ्लुएंस नहीं होना है, राइट। रिजल्ट देख के कि इनका रिजल्ट बहुत अच्छा आया है, अरे बहुत खराब भी आया है, बहुत सारे बच्चे का क्लियर नहीं भी तो हुआ है। हाँ जी बिल्कुल, सबके साथ ऐसा ही होता है। मैंने भी बोला है अकाउंट्स के एग्जाम में 96 मार्क्स आए हैं, 91 मार्क्स आए हैं, अरे बहुत सारे के 50s या 60s या 40s में भी तो आए हैं। ये सुनो सर कम भी तो आए हैं। तो इन सब चीज़ों से आपको इन्फ्लुएंस नहीं होना है। आप आराम से देखो, यूट्यूब पे प्लेलिस्ट देखो, हम्म, अगर आपको वहां से समझ में आता है, किसी भी टीचर का आपको समझ में आता है, आपको लगता है कि हाँ इस प्लेलिस्ट में सब कुछ है, ये टीचर मुझे इस कॉन्सेप्ट अच्छे से समझा रहा है, तो आप वो फॉलो करो। क्यों ही कोई coaching ज्वाइन करनी है, क्योंकि एट द एंड आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, इसके बाद तो आप ही को रिवीजन करनी है, आप ही को सेल्फ स्टडी करनी है, आप ही को प्रैक्टिस करनी है। लेकिन हाँ, मान लो यूट्यूब से समझ में नहीं आ रहा, आपको बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं, अकाउंट्स में हो सकता है, मैथ्स में हो सकता है, किसी भी सब्जेक्ट में हो सकता है, हाँ बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं और आपको कोई चाहिए टाइम टू टाइम गाइड करने के लिए, sir time to time revisions करवाने के लिए, फिर आप coaching ज्वाइन कर लो। जहां से भी आपको समझ में आता है वहां से आप coaching ज्वाइन करो, मैथ्स की, अकाउंट्स की, जहां से भी आपको समझ में आता है। जो भी सब्जेक्ट आपको लगता है कि इसमें मेरे मार्क्स कम है, हाँ तो वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। हाँ जी, वहां आप ज्वाइन कर सकते हो। बात समझ में आ गई? तो coaching ज्वाइन करनी है या coaching ज्वाइन नहीं करनी है, हाँ किसी को देख के ये डिसाइड मत करो, किसी भी चीज़ से इन्फ्लुएंस होके नहीं करो, खुद से पूछ लो आराम से, खुद को एनालाइज करो कि हाँ क्या मुझे ज़रूरत है, क्या मैंने यूट्यूब से मेहनत करी थी, क्या मैंने कोशिश करी थी समझने की, और या मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, वीडियोस नहीं समझ में आ रही है, आपको कोई टीचर चाहिए समझाने वाला, फिर आप जाके coaching ज्वाइन कर लेना। बात समझ में आ गई? तो पहला पहला पॉइंट हमारा क्या हो गया कि जो सब्जेक्ट आपका क्लियर नहीं हुआ है उसको स्टार्टिंग से ही हम लेकर चलेंगे। अगर आपका कोई एक सब्जेक्ट क्लियर नहीं हुआ है, अकाउंट्स है, मैथ्स है, लॉ है, जो भी है, उसको कभी भी एंड के लिए नहीं छोड़ना है। आप ये मान के चलो कि 4 महीने का टाइम है, मैं पूरे 4 महीने उसको कंसिस्टेंटली पढ़ूंगा। स्टार्टिंग में ज़्यादा पढ़ लो, फिर आप डेली 2-2 घंटे की रिवीजन करो, लेकिन छोड़ना मत उसको।
मैथ्स हो या लॉ हो, ठीक है, स्टार्टिंग में पढ़ो, हाँ जी, सिलेबस कंप्लीट कर लो, उसके बाद दो-दो घंटे की रिवीजन करते रहो, लेकिन किसी भी टाइम उसका ब्रेक मत लो कि एक महीने तक आपने उसको छोड़ दिया, नहीं, डेली पढ़ते रहो, हाँ जी डेली पढ़ते रहो, राइट। ये हो गया। अब इसके बाद सेकंड पॉइंट ये है अकाउंट्स का। मैंने मैथ्स की बात करी है, अगर आपको मैथ्स का मान लो मार्क्स कम आए हैं, आप नॉन मैथ्स स्टूडेंट हो, तो भाई उसका आपको देखना पड़ेगा। अकाउंट्स की बात करते हैं। अब मैंने कुछ बच्चों को देखा है जिन बच्चों के फोर्टीज़ या फिफ्टीज़ में मार्क्स है, फोर्टीज़ में है या फिफ्टीज़ में है, अकाउंट्स को लेके उनको कोई टेंशन नहीं है, उनको लग रहा है अकाउंट्स तो उनकी हो गई क्योंकि वो पास हो गए। मेरी बात ध्यान से सुनो, अकाउंट्स आपके सीए कोर्स का कोर पार्ट है सर, एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। हाँ, अगर आपके अकाउंट्स में फोर्टीज़ या फिफ्टीज़ में मार्क्स है, इसका मतलब आपकी तैयारी अकाउंट्स की नहीं है, सच बात है ये, राइट। अगर आप मान के चलो कि आपने अगर हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट किया था, हाँ, आपके फोर्टीज़ फिफ्टीज़ में मार्क्स आ रहे हैं, इसका मतलब आप फिफ्टी परसेंट पेपर गलत करके आ रहे हो। हम्म, ये नहीं चलेगा अकाउंट्स में, तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा। मैं हमेशा ये मान के चलता हूँ कि अकाउंट्स में मिनिमम मार्क्स ही सिक्सटीज हैं भाई, मिनिमम ही सिक्सटी हैं, इससे ऊपर ही जाने चाहिए, इससे कम आ रहे हैं तो दिक्कत वाली बात है, कहीं ना कहीं तो दिक्कत हो रही है। हाँ, कहीं ना कहीं दिक्कत हो रही है। तो अगर इनकेस आपके अकाउंट्स में फोर्टीज़ में या फिफ्टीज़ में है तो उस पर भी आपको ध्यान देना है कि यार ऐसा क्यों है, फोर्टीज़ फिफ्टीज़ में क्यों है, मैं इतना पेपर अटेम्प्ट कर कर आया था, कहाँ पे गलती हो गई है। आप अपनी आंसर शीट मंगवा सकते हो आरटीआई से, अपनी सारी की सारी आंसर शीट्स मंगवा लो, देखो कहाँ पे आपने मिस्टेक करी है, राइट। और अकाउंट्स के लिए अगेन आपको उसको ही देखना पड़ेगा, यूट्यूब को देखना है या coaching को देखना है, ये आपके ऊपर होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई बच्चा मुझसे पढ़ रहा है, यूट्यूब से पढ़ रहा है, समझ में आ रहा है, परफेक्ट है, कॉन्सेप्ट आपने यूट्यूब से क्लियर कर लिए, उसके बाद सेल्फ स्टडी, आपको RTPs, MTPs, previous year questions, module के क्वेश्चंस खुद से सॉल्व करने हैं। Coaching देख, वीडियोस देखकर या coaching ज्वाइन करके कोई बच्चा पास नहीं होता है, ये बात सच है। टीचर जितना भी अच्छा हो, हाँ, अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं करोगे आप पास नहीं होने वाले हो। तो की क्या है, इंपॉर्टेंट चीज क्या है, सेल्फ स्टडी। कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए आपको टीचर्स चाहिए, आप टीचर्स को आइडेंटिफाई कर लो कि अकाउंट्स में यहाँ से पढ़ने वाला हूँ, यूट्यूब की प्लेलिस्ट रेफर करनी है, coaching ज्वाइन करनी है, अगेन आपके ऊपर है। अगर आपको coaching ज्वाइन करनी है, मुझसे समझ में आता है तो मेरा कोर्स ले सकते हो, कहीं और से समझ में आता है कहीं और से ले सकते हो, जहां से आपको समझ में आता है। इंपॉर्टेंट है आपका एग्जाम क्लियर करना भाई, हाँ जी, कहीं से भी आप ज्वाइन करो, एग्जाम क्लियर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद अगेन आपने अकाउंट्स का देख लिया, सेल्फ स्टडी आपने करनी है, बिल्कुल करनी है। बार बार बोल रहा हूं, अकाउंट्स में कम से कम सिक्सटी से ऊपर आने चाहिए। अगर आपके फॉर एग्जांपल अकाउंट्स में ऑलरेडी अच्छे मार्क्स हैं, हम्म, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, तब तो आपको coaching ज्वाइन करनी ही नहीं चाहिए। अगर आपके मान लो अकाउंट्स में सिक्सटीज तक आ चुके हैं, हाँ जी, तो इसका मतलब ये है बस आपको थोड़ी सी सेल्फ स्टडी और करनी है, आपको previous year questions, RTPs, MTPs, module के क्वेश्चंस और करने हैं, बस सेल्फ स्टडी करते जाओ, कहीं coaching जाने की जरूरत नहीं है। जहां पे भी डाउट आएगा आप मुझसे पूछ सकते हो या फिर यूट्यूब की कोई भी वीडियोस देख सकते हो। बात समझ में आ गई। फिर हम बात करते हैं लॉ की। अब लॉ में क्या है, लॉ एक नया सब्जेक्ट है। इन केस अगर आपके लॉ के मार्क्स कम है फिर तो दिक्कत है भाई। अगर लॉ के मार्क्स कम है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है आपको लॉ समझ में नहीं आया। अब लॉ और बीसीआर है, बीसीआर स्कोरिंग सब्जेक्ट है, दिसंबर अटेम्प्ट में बीसीआर आखिरी बार आने वाला है, स्कोरिंग सब्जेक्ट है, हाँ फोर्टी मार्क्स का तो बीसीआर आता है। तो आप आराम से देखो कि भाई लॉ में मेरे मार्क्स कम क्यों है।
इसका मतलब समझ में नहीं आ रहा, अगेन किसी ना किसी टीचर को रेफर करो, यूट्यूब देखो अगेन, या तो coaching जाओ। मैं तो बोलूँगा अगर लॉ में मार्क्स कम है तो बेटा coaching ज्वाइन कर लेना, ठीक है। मैं तो नहीं पढ़ाता हूँ लॉ, जहाँ से भी आपको समझ में आए लॉ की coaching ज्वाइन कर लेना, बिल्कुल भी रिस्क मत लेना, नया सब्जेक्ट है। मान लो अगर आपके ट्वेंटीज़ या थर्टीज़ में मार्क्स हैं और आपने यूट्यूब की प्लेलिस्ट कोई रेफर करी थी, इसका मतलब वो वर्क नहीं करा ना, आपने जो जून में करा है वो वर्क नहीं करा है, उसमें आपको कुछ तो अमेंड करना पड़ेगा, कुछ तो चेंजेस करने पड़ेंगे। तो कहीं से भी आपको coaching मिलती है या फिर आपके आसपास ऑफलाइन या ऑनलाइन कहीं भी coaching है जो आपको बैठ के राइटिंग प्रैक्टिस करवाए, या सुनो आपके टेस्ट ले, मल्टीपल रिविजन्स करवाए, वहाँ पे ज्वाइन कर लो। इकोनॉमिक्स में बच्चों के मार्क्स फिर भी ठीक आए हैं, मैंने जितने बच्चों से बात करी है इकोनॉमिक्स में फिफ्टी सिक्सटी में मार्क्स है। इकोनॉमिक्स की अगेन आपको कोई यूट्यूब की प्लेलिस्ट रेफर करनी है, जो भी है वो रेफर कर लो। मुझे लगता नहीं है कि अगर आपके इकोनॉमिक्स में मार्क्स अगर ठीक आ गए हैं तो उसमें coaching की जरूरत है। तो बेसिकली चारों सब्जेक्ट्स का एक इंपॉर्टेंट पार्ट यही है कि यार आपके कॉन्सेप्ट होने चाहिए क्लियर। हम्म, आप वो कॉन्सेप्ट आप कहीं से भी क्लियर करो, आपको coaching ज्वाइन करनी है वो करो, यूट्यूब की प्लेलिस्ट से करना है वो करो, लेकिन क्लियर होने चाहिए। अगर आप, आपको लग रहा है, और ये नहीं कि आप दो महीने बाद डिसाइड कर रहे हो, दो महीने तक बस टाइम पास करना है, नहीं, आपको आज ही इसी वीक में डिसाइड करना है कि भाई क्या मैं किसी यूट्यूब की प्लेलिस्ट को रेफर करने वाला हूं। और यूट्यूब की प्लेलिस्ट का मतलब है एक ही प्लेलिस्ट होनी चाहिए। अरे मल्टीपल टीचर्स मत देखो, आपने एक टीचर्स को देख लिया, आपने उनको चूज कर लिया, बस उनकी वीडियोस आपको कंसिस्टेंट बेसिस पे देखनी है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं यूट्यूब की वीडियोस नहीं देख पा रहा हूँ, है ना, रेगुलर बेसिस पे डिस्ट्रैक्शन होती है, coaching ज्वाइन करो। ये चीजें आपको खुद से देखनी पड़ेंगी कि क्या मैं यूट्यूब से पढ़ाई कर सकता हूं, क्योंकि बेटा यूट्यूब से पढ़ के बहुत अच्छे अच्छे मार्क्स आते हैं बच्चों के, हाँ, लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चे लाइव क्लासेस या फिर कोई भी coaching ज्वाइन करते हैं। क्यों करते हैं? कि भाई यूट्यूब से मैं नहीं पढ़ पा रहा हूं, मुझे कोई चाहिए जो मेरे डाउट सॉल्व करता रहे, जो मुझ मेरे टेस्ट लेता रहे, रेगुलरली रिवाइज करवाता रहे, फिर आप जाओ, फिर आप coaching जाओ। लेकिन अगर आप डिसिप्लिन बच्चे हो, हाँ जी, आप खुद से कर सकते हो, फिर आप कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। किसी के बातों में आके आपको कहीं भी ज्वाइन नहीं करना है कि भाई ले लो ले लो, कंपटीशन बहुत हाई होने वाला है। देखो सिंपल सी बात है, I know दिसंबर में जो बच्चे हैं वो ज़्यादा होंगे, है ना, अभी एक लाख बच्चे हैं, मान लो दिसंबर में दो या ढाई लाख बच्चे होंगे, मेरे को क्या, अरे आपको क्या करना है कि दो लाख बच्चे हैं, ढाई लाख बच्चे हैं, मेरे को क्या करना है। आपके सामने क्वेश्चन पेपर आएगा, हाँ जी, आपने सिलेबस कवर किया है, कॉन्सेप्ट क्लियर करे हैं, मैंने राइटिंग प्रैक्टिस करी है, रिविजन करी है, क्वेश्चन पेपर आपके सामने है, क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो, आंसर्स लिख कर आओ, अगर वो आंसर सही है तो आप पास हो जाओगे। अरे कितने मर्जी बच्चे अटेम्प्ट कर रहे हो, क्या हमारा जो कोर्स है वो बहुत ज्यादा कंपेटिटिव है? नहीं, यहाँ पे कोई कट ऑफ नहीं आ रही है कि इतनी कट ऑफ में बच्चे पास होंगे, नहीं भाई, सब बच्चे पास हो सकते हैं, हाँ जी हो सकते हैं अगर आप करके आओगे। जो बच्चे पास नहीं हो रहे हैं वो पढ़ के नहीं जा रहे हैं या फिर ढंग से उन्होंने पढ़ाई नहीं करी है, गाइडेंस उनको सही से नहीं मिली है, जो भी रीजन है, हाँ जी, तो उसके बारे में तो बिल्कुल मत सोचना कि दिसंबर का अटेम्प्ट मुश्किल आएगा, बहुत सारे बच्चे होंगे, ये सब बकवास की बातें हैं, किन्हीं की किसी की बात नहीं सुननी आपको, अपने सिलेबस पे फोकस करना है, आराम से हंड्रेड परसेंट आपको सिलेबस कवर करके जाना है। बहुत टाइम है अभी, और इसका मतलब ये नहीं है बहुत टाइम है तो आलस करेंगे, नहीं, बहुत टाइम है बहुत कुछ करने के लिए।
जून में जो हो गया वो हो गया, अब उसको भूल जाओ, वो खत्म हो गया। हाँ, अब December should be the last attempt. Sir उसके बाद तो बहुत दिक्कत हो जाएगी अगले अगले अटेम्प्ट में चले गए तो। दिसंबर में क्लियर करना ही करना है, हाँ जी बिल्कुल करना ही करना। बात समझ में आ रही है, यस और नो? और हो जाएगा, अरे क्यों नहीं होगा, बिल्कुल हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। इतनी बात समझ में आती है। अब उसके बाद एक बात आती है टेस्ट की। किसी भी बच्चे ने जिसका जून का एग्जाम क्लियर नहीं हुआ है, सबसे मैंने पूछ लिया, किसी भी बच्चे ने टेस्ट तो दिए ही नहीं है, किसी भी सब्जेक्ट के टेस्ट नहीं दिए। हाँ जी बिल्कुल। अब देखो, एक तो हमारा इंस्टीट्यूट एमटीपी निकालता है, मॉडल टेस्ट पेपर। हाँ, वो क्यों निकालता है कि भाई आप आराम से पहले एग्जाम सेंटर में जाने से पहले एक ये वाला टेस्ट प्रॉपर तरीके से अटेम्प्ट कर लो। किया ही नहीं है प्रॉपर तरीके से, कभी दो तीन घंटे आपने पेपर दिया ही नहीं है। हाँ जी बिल्कुल नहीं दिया है। तो आपको ये you have to make sure कि अगर आप फॉर एग्जाम्पल अकाउंट्स कर रहे हो तो अकाउंट्स के चैप्टर वाइज टेस्ट आप दे रहे हो, आपने जर्नल, लेजर, सब्सिडरी बुक ये सब किया, आपने उसका क्या दिया, एक टेस्ट दिया। अब बात आती है टेस्ट कहाँ से देंगे। देखो इस चीज़ में मैं इतनी आपकी हेल्प नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि जो मैं अपनी क्लासेस में टेस्ट लेता हूँ उस टेस्ट में क्या होता है, अगेन मैं टेस्ट प्रिपेयर करता हूँ, उसको मैं क्लास में डिस्कस करता हूँ। हाँ, मैं कॉपीज चेक पर्सनली नहीं कर पाता हूँ, मैं स्टूडेंट्स की कॉपीज नहीं चेक कर पाता हूँ, मेरे पास इतनी कोई टीम नहीं है। तो क्या होता है, हम टेस्ट लेते हैं, पीडीएफ मैं आपको देता हूँ और उसके फिर सॉल्यूशंस हम डिस्कस करते हैं, फिर बच्चे सेल्फ चेकिंग करते हैं कि हाँ ये मुझसे गलती हुई है, ये मुझसे गलती हुई है। हाँ राइट, अगर आपको ये चाहिए तो आप मुझे एप्लीकेशन में मैसेज कर सकते हो, मैं एक छोटा सा कोर्स बना दूंगा, राइट, ठीक है, ऑब्वियसली बात है, वो आपको हेल्प करेगा, लेकिन वो तभी करेगा जब आप उसको सीरियसली करोगे। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपकी कॉपीज पर्सनली कोई चेक करे, फिर बेटा मेरा तो टेस्ट सीरीज किसी काम का नहीं है, सच बता रहा हूं मैं, राइट। आप इससे बेटर ये है, फिर बहुत सारी टेस्ट सीरीज मार्केट में है, हम्म, जो आपकी कॉपीज पर्सनली चेक करते हैं, राइट। अगर आप चाहते हो कि पर्सनली चेक करें कहाँ पे गलती हो रही है वो बताएं, तो आप वहां पे एनरोल करो, ठीक है, राइट। बहुत सारी टेस्ट सीरीज आपको मार्केट में मिल जाएंगी, आप थोड़ी सी रिसर्च करोगे। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अकाउंट्स और लॉ की तो ऐसा कर ही लेना, जिस भी सब्जेक्ट में आपके मार्क्स कम है, मैथ्स में कम है तो मैथ्स का कर ही लेना। लेट्स से कोई बच्चा यूट्यूब से पढ़ रहा है तो यूट्यूब से पढ़ो, हाँ, साथ में कोई टेस्ट सीरीज में एनरोल कर लो, जहां पे आप क्या करोगे, चैप्टर वाइज टेस्ट दोगे, वो आपको बताएंगे आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। आपको बात समझ में आ रही है? ये बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। मैक्सिमम बच्चे ऐसा नहीं करते हैं, राइट। बात रही टेस्ट की, टेस्ट मैंने डिस्कस कर लिया, हमने डिस्कस कर लिया सब्जेक्ट्स को आपको कैसे करना है। हाँ जी, दिसंबर अटेम्प्ट से कोई डरना वरना नहीं है। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट्स वगैरह आते हैं, देखो मैं आपको अकाउंट्स ई को पढ़ाता हूँ, है ना, यूट्यूब पे ऑलरेडी पूरा का पूरा सिलेबस मैंने अपलोड कर रखा है, बहुत सारे बच्चे वहां से प्रिपेयर कर भी रहे हैं, प्लेलिस्ट में सब कुछ है ऑलमोस्ट, ठीक है, एक आधा टॉपिक नहीं होगा लेकिन बाकी सब कुछ होगा। अब वो वीडियोस को रेफर कर सकते हो, दिसंबर के लिए एप्लीकेबल है, सिलेबस में कोई भी चेंज नहीं है। लेकिन इन केस अगर आप चाहते हो कि नहीं सर हमको आपका वो पेड बैच चाहिए, तो वो भी एप्लीकेशन पे है, वो आपकी मर्जी है, अगर आपको लेना है तो आप वो आप ले सकते हो। उसमें बेनिफिट्स बस इतने ही होते हैं कि आपको डाउट का सपोर्ट मिल जाएगा, हाँ जी, थोड़े से एक्स्ट्रा क्वेश्चंस वहाँ पे होते हैं, थोड़ा डिटेल्ड होता है, राइट, टेस्ट वहाँ पे हो जाते हैं, वो आपको थोड़ा सा हेल्प मिल जाएगा। लेकिन अगेन अगर आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी यूट्यूब से हो रही है सारे सब्जेक्ट्स के लिए तो आप उनको फॉलो करो।
उसके बाद रिवीजन्स आपको करनी है, हाँ जी बिल्कुल, और टेस्ट के लिए आप कोई अलग से सीरीज में एनरोल कर सकते हो जहां पे आपके वहां पे, अ, टेस्ट वो आपके कंडक्ट करवाएं, वो भी बेस्ट है, हाँ वो भी बेस्ट है। देखो यार, जो अप्रोच आपके लिए बेस्ट है वही आपको फॉलो करनी है, किसी की बातों में नहीं आना है कि मेरा कोर्स ले लो, मेरा कोर्स ले लो। भाई आपका मेन टारगेट क्या है? एग्जाम को क्लियर करना। आप खुद देखो कि आपकी वीकनेसेस क्या है, राइट, आपको किन चीज़ों पे काम करना है, उन चीज़ों पे काम करो, बात खत्म। चार महीने का टाइम है, बहुत टाइम है, आराम से सब कुछ करोगे सब कुछ हो जाएगा, कोई एक्सक्यूजेज अब नहीं चाहिए। जून वाले अटेम्प्ट में बहुत सारे बच्चे ये मान के चल रहे हैं कि हाँ आपके पास दो महीने थे, ट्वेल्थ के पास दो ढाई महीने थे, तो आपका क्लियर नहीं हुआ। ये एक्सक्यूज हमारा दिसंबर में नहीं चलेगा, अब तो रियलिटी चेक होने वाला है, राइट। ठीक है, मैं जून में मान के चलता हूँ कि दो महीने में CA Foundation की तैयारी करना मुश्किल है, इसलिए आपका नहीं हुआ। मान लो आप नॉन मैथ्स के बच्चे हो तो आपने मैथ्स ढंग से नहीं कर पाए, एक्सेप्टेड, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन December has to be your last attempt. Yes no, वो लास्ट अटेम्प्ट होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। मुझसे आपको कोई भी हेल्प चाहिए, कोई भी आपको डिस्कशन करना है, Instagram आप मैसेज करो। मैं सच बता रहा हूँ, दो दिन से मैं Instagram पे लगा पड़ा हूँ, जितने भी बच्चों के मैसेज आए मैंने उनसे बात करने की कोशिश करी है, राइट। थोड़ी बहुत भी अगर आपकी हेल्प हो जाती है, और मुझे क्या चाहिए, कमेंट सेक्शन में आप मुझे मैसेज कर सकते हो। बस अब दिसंबर तो आपको निकालना ही पड़ेगा भाई, पढ़ाई वढ़ाई करो मस्त है, जितना भी आपके पास टाइम है अच्छे से पढ़ाई करो, बाकी सारी डिस्ट्रैक्शन से दूर रहो। फ़ोन, लैपटॉप, ये यूट्यूब वीडियोस भी थोड़ा कम देखो, है ना। आपकी आदत है कि कोई भी अगर टीचर वीडियो डालते हैं तो आपको देखनी होती है, अब इन सबको कम कर दो और पढ़ाई पे ध्यान रखो, राइट। बाकी हो जाएगा, टेंशन मतलब, राइट। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, bye everyone, take care.